तो दर्शकों, देखते ही देखते पूरा वर्ष खत्म होने को आ गया। हम वर्ष के अंतिम मास में पहुंच गए, यानी दिसंबर के महीने में पहुंचने वाले हैं और हम सब इसमें प्रवेश करेंगे और ये ज़रूर जानना चाहेंगे ये महीना हमारे लिए कैसे जाएगा, क्योंकि जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनती है उसका प्रभाव हमारे जीवन में निश्चित तौर से देखने को मिलता है। हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। तो हमारे मासिक राशि फल देश की श्रृंखला की शुरुआत हमने कर दी है। हमने अब तक आपको एक राशि के बारे में बता चुके हैं और अगर आपका मिस हो गया तो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे हमारी दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में, taurus राशि के बारे में, यानी उनके लिए दिसंबर का महीना कैसे रहेगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी उसका क्या प्रभाव आपको अपने जीवन में, अपने स्वास्थ्य में किस प्रकार के उतार चढ़ाव से गुजरना पड़ेगा, किस प्रकार के प्रभाव से आपको गुजरना पड़ेगा, ये हम समझेंगे पूरे विस्तार के साथ। इसके अलावा शिक्षा करियर के लिए कैसा रहेगा दिसंबर का महीना, इसे भी समझना बहुत जरूरी है। किस प्रकार की रुकावट आप लंबे समय से झेल रहे हैं उसके बारे में क्या उपाय आप करें तो वो भी हम आपको बताएंगे। इसके अलावा कार्यक्षेत्र का माहौल कैसा रहेगा, क्या नई जॉब की बात बनेगी, उसी प्रकार से समझेंगे आपके व्यवसाय यानी बिजनेस के लिए दिसंबर का महीना कैसा रहेगा। इसके अलावा प्रेम संबंध के लिए आपका दिसंबर का महीना कैसे जाएगा, आप लोगों के बीच में बात आगे बढ़ेगी या कुछ नए आप संबंध की तलाश में रहेंगे, पुराने संबंध में किस प्रकार का ठहराव देखने को मिलेगा भी या नहीं। इसके अलावा जो विवाहित दंपति हैं उनके लिए कैसा रहेगा दिसंबर का महीना, क्या संतान प्राप्ति का योग बनेगा, ये सारे हम समझेंगे इस वीडियो में। साथ ही कुछ ज्योतिष प्रमाणिक उपाय, बहुत ही आसान उपाय है, तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। तो दर्शकों, अगर हम शुरुआत करें तो हम ये सबसे पहले समझेंगे कि जो ग्रह गोचर की स्थिति बनने जा रही है दिसंबर के महीने में वो किस प्रकार है। आप अपनी जन्म राशि या लगन के अनुसार देख सकते हैं, जो कि इस प्रकार है। लग्नेश जो शुक्र है आपके अष्टम भाव में धनु राशि में गोचर कर रहे हैं, जो आपके छठे भाव के स्वामी भी है। सप्तम भाव में बुध के साथ सूर्य गोचर कर रहे हैं और चंद्रमा भी अपनी गोचर की शुरुआत इसी भाव से कर रहे हैं। इसके अलावा जो बृहस्पति है आपके लगन में ही गोचर कर रहे हैं, यहाँ पे बृहस्पति वक्री अवस्था में है। मंगल आपके तृतीय भाव में कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं, यहाँ पे जो मंगल है वो नीच अवस्था में है। केतु आपके पंचम भाव में कन्या राशि में लंबे समय से गोचर कर रहे हैं और राहु भी आपके एकादश भाव में मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। शनि आपके दशम भाव में अपनी राशि कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। अब कुछ परिवर्तन भी आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि शुक्र जो आपके लग्नेश है दो दिसंबर को मकर राशि में यानी आपके भाग्य स्थान में प्रवेश कर जाएंगे, बहुत ही अच्छा आपके लिए रहेगा इस समय। मंगल जो है सात दिसंबर को वक्री अवस्था में आ जाएंगे कर्क राशि में गोचर करते हुए। इसके अलावा सूर्य पंद्रह दिसंबर को धनु राशि यानी आपके अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। बुध सोलह दिसंबर को मार्गी हो जाएंगे, जो कि वृश्चिक राशि में गोचर करें आपके सप्तम भाव में। इसके अलावा शुक्र जो है आपके लग्नेश पुनः राशि परिवर्तन करेंगे और अट्ठाईस दिसंबर को कुंभ राशि यानी आपके दशम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। अब ये गोचर की स्थिति बनने जा रही है, कहीं ना कहीं आपको लाभ भी मिल रहा है और कहीं ना कहीं आपको सावधानी भी बरतनी है, और किस प्रकार वो हम समझेंगे। शुरुआत करेंगे आपके स्वास्थ्य से। लेकिन दर्शकों, शुरुआत करने से पहले मैं आपसे एक निवेदन कर जरूर करना चाहूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, छठे घर के स्वामी जो है आपके लग्नेश भी है, शुक्र आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं। कुछ समय से निश्चित तौर से कुछ समस्या आपको स्वास्थ्य संबंधी देखने को मिल रही होगी। इसके अलावा ये समस्या यदि बन भी रही है तो आप इससे बाहर भी निकलेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर शुक्र आपके छठे घर के स्वामी हैं और अष्टम भाव में गोचर कर रही हैं तो कहीं ना कहीं विपरीत राज का योग का भी निर्माण कर रही हैं। तो इसका अर्थ ये है कि अगर आपके जीवन में कुछ अवरोध है, आपके स्वास्थ्य को लेकर कुछ बाधाएं बनी हुई है, कुछ समस्याएं बनी हुई है, तो आप उस समस्या से बाहर भी निकलेंगे, तो ये भी तय है। पर, पर क्योंकि बाहर निकलेंगे समस्या होगी तभी, तो इसका मतलब ये है कि समस्या तो बनी रहेगी। तो अगर आप पहले से सावधान रहेंगे तो ज़्यादा आपके लिए सही रहेगा। इसके अलावा जो हृदय का मरीज है, कम से कम मध्य दिसंबर के बाद का जो समय है उनके लिए काफ़ी सावधान पूर्वक रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सतर्क रहेंगे तभी वो अपने स्वास्थ्य में कुछ लाभ या कुछ रिकवरी देख पाएंगे, कुछ रिलीफ देख पाएंगे। क्योंकि चतुर्भाव के स्वामी सूर्य आपके अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे पंद्रह दिसंबर को धनु राशि में। तो यहाँ पे रहकर आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्या, इम्यूनिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम या हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम की देखी जा सकती है, तो जिसकी वजह से कुछ आपको अपने स्वास्थ्य में कुछ ढीलापन, गिरावट देखने को मिल सकती है। तो कुल मिला के अपने खान पान को उचित रखें, स्ट्रेस तनाव से दूर रहें, साथ ही कुछ ऐसी घनिष्ठ वस्तु वस्तुएं का सेवन ना करें जो आपकी सेहत पर विपरीत प्रभाव डाले। <clears throat> इसके अलावा क्योंकि मंगल आपके तृतीय भाव में कर्क राशि में गोचर करें, यहाँ पे मंगल नीचे अवस्था में और वक्री अवस्था में रहेंगे तो इनकी दृष्टि आप पड़ेगी आपके छठे भाव में भी पड़ेगी, साथ में आपके नवम भाव में दशम भाव में भी पड़ेगी। तो आप अपने स्वास्थ्य को लेकर कोई भी लापरवाही ना करें। आपने आसपास की संगति, अपने आसपास के लोगों के साथ अपना जो जिनके साथ आपका उठना बैठना है उस पर अच्छे से दृष्टि बना के रखें। कहीं ना कहीं इसकी वजह से कोई नुकसान उठाना पड़ सकता है, इसकी वजह से कुछ ब्लेम या कुछ आपको हानि देखने को मिल सकती है। मांसपेशियों में खिंचाव की समस्या या कानों से रिलेटेड प्रॉब्लम या कंधों में मोच की समस्या भी देखी जा सकती है। ये छोटी मोटी समस्या आपको देखने को मिल सकती है। कुछ इसमें समय लग सकता है कुछ रिकवरी में, जैसे फ्रोजन शोल्डर की प्रॉब्लम होगी तो इसमें कुछ समस्या आपको देखने को मिल सकती है, तो थोड़ा समय ज़रूर लग सकता है रिकवरी होने में। पर आप अगर अपने खान पान को उचित रखेंगे, व्यायाम करेंगे और रेगुलर आप ध्यान करेंगे, मेडिटेशन करेंगे, तो निश्चित तौर से आप इन छोटी मोटी समस्याओं से भी जल्द ही बाहर निकलेंगे। पर क्योंकि ये समस्या कुछ आपको संकेत दे रही है तो इसका मतलब है कि आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। कुछ बड़ी समस्या देखी नहीं जा रही, लेकिन जैसे मैंने बताया कि हृदय के जो मरीज है, हार्ट पेशेंट है, मध्य दिसंबर के बाद सावधान रहें। इसके अलावा अगर हम बात करें आपकी शिक्षा और करियर की, तो पंचम भाव में केतु गोचर कर रहे हैं और पंचमेश बुध जो है सप्तम भाव में वक्री अवस्था में गोचर करें वृश्चिक राशि में। देखिए, केतु लंबे समय से पंचम भाव में गोचर करें तो आपको अपने जो शिक्षा संबंधी जो भी परेशानी है, प्रॉब्लम है या ऑब्स्टेकल है, वो आपको झेलने को मिल रही है। अथक प्रयास करने के बावजूद भी आपको अपेक्षित परिणाम नहीं मिल पा रहा है, तो कहीं ना कहीं प्रयास अधिक हो रहे हैं लेकिन परिणाम बहुत कम आपको देखने को मिल रहा है, यानी संकुचित देखने को मिल रहा है। और यही एक वजह हो सकती है कि आपका मन पढ़ाई से उच्चाट हो सकता है, दिलचस्पी खत्म हो सकती है पढ़ाई में, जिस भी फील्ड में जाना चाहते हो वहाँ पर ठहराव, स्टेबिलिटी की कमी देखी जा सकती है। तो राहु केतु की वजह से ना सिर्फ एक दिमाग में कंफ्यूजन बनी रहती है, बल्कि इसकी वजह से काफ़ी आपको उतार चढ़ाव से गुजरना पड़ सकता है। और यही कारण होता है कि आप ठहराव की कमी महसूस करते हैं, क्योंकि केतु और राहु आपके दिमाग में कंफ्यूजन को क्रिएट करता है, जिसकी वजह से ठहराव की कमी आती है। थोड़ा सा आपको ये पेशेंटली इनके साथ चलना होगा, क्योंकि नेक्स्ट ईयर अगर हम बात करें 2025 मई में ही इनका राशि परिवर्तन होगा, तभी आपको कुछ राहत देखने को मिलेगी। तब तक आप धैर्य बना के चलें, प्रयास में कोई कमी ना रखें। इसके अलावा कंपटीशन में आपको शुरुआत में बेशक निराशा देखने को मिल रही है, तो आप अपना जो है अपना साहस को बटोरे, क्योंकि आपको सफलता निश्चित तौर से देखने को मिलेगी। आपने जो मेहनत करी है आपको इसका उचित परिणाम जरूर देखने को मिलेगा और बहुत ही अच्छा परिणाम आपको देखने को मिलेगा। कैंपस प्लेसमेंट में शुरुआत में आपके पक्ष में रहने वाला है, अच्छी शुरुआत आप देख सकते हैं, लेकिन मध्य दिसंबर के बाद कुछ गिरावट आपको देखने को मिल सकती है, तो कुछ आपको इंतजार करना पड़ सकता है अपने कह सकते हैं कि मन मन भावन पोस्ट के लिए या मन भावन आपको कैंपस प्लेसमेंट के लिए, तो उसके लिए थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि चतुर्थ भाव के स्वामी सूर्य आपके अष्टम भाव में गोचर करेंगे, तो यहाँ पे कुछ गिरावट आपको जरूर देखने को मिल सकती है, कुछ एडजस्टमेंट या समझौता करना पड़ सकता है। आप करियर की शुरुआत करने जा रहे हैं नई जॉब के साथ या कुछ नए इंटर्नशिप के ऑफर मिल रहे हैं, तो आप अपने शुरुआत में थोड़ा सा कह सकते हैं कॉन्सेंट्रेशन बनाना पड़ सकता है, फोकस बनाना पड़ सकता है, मेहनत अधिक करनी पड़ सकती है, संघर्ष भी अधिक करना पड़ सकता है, क्योंकि चीज़ें अभी आपके लिए इतनी आसान नहीं है। पर यह भी आप मान के चले कि शनि क्योंकि वक्री अवस्था से आप बाहर आ चुके हैं और आपके दशम भाव में आप मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, तो ये भी आप मान के चले कि आप जो भी करेंगे उसका परिणाम आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो आपकी मेहनत कभी भी वेस्ट नहीं जाएगी, ज़ाया नहीं जाएगी और आपको इसका परिणाम जरूर देखने को मिलेगा और ये आपके पक्ष में रहेगा। आप अपनी जितनी भी मेहनत करें वो आपको आपके माहौल में आपको ढालने में पूरी मदद करेगी। इसके अलावा आपको अपने आसपास के लोगों से थोड़ा सा सावधान रहना है, आप उनकी बातों में ना आए तो बेहतर रहेगा। जितना कॉन्सेंट्रेशन फोकस अपने काम पे बना के चलेंगे उतना ही आपके लिए लाभप्रद रहेगा। करियर में एक स्टेबिलिटी, एक लंबा एक कह सकते हैं कि होना चाहिए, एक लंबी स्टेबिलिटी होनी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपके आगे के फ्यूचर को भी प्रभावित करती है। तो ये सोचकर आपको धैर्य धारण करना चाहिए और किसी की बातों में ना आए तो बेहतर रहेगा। शुरुआत में आपको आसपास के लोगों से या कह सकते हैं कि आपके सीनियर से या आपके अधिकार से कुछ सपोर्ट तो जरूर देखने को मिलेगा, लेकिन बाद में इसमें थोड़ी कमी देखी जा सकती है। तो कुल कुल मिला के आपको एक इंडिपेंडेंटली ही चलना पड़ सकता है। तो हो सके तो जितना ज्ञान बटोर सके, जितना नॉलेज आप गेन कर सके, उतना ही आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। तो सावधानी के साथ चले, आपके लिए जो है एक सुदृढ़ रास्ता जरूर तैयार होगा, पर आप उसमें सावधानी पूर्वक चलें। इसके अलावा कार्य क्षेत्र का माहौल कैसा रहेगा, जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए कैसा रहेगा। दशम भाव में दशमेश गोचर कर रहे हैं, ये अच्छी बात है, और आप वक्री अवस्था से बाहर है तो ये भी एक अच्छी बात है। एक लंबा संघर्ष आपके जीवन का खत्म हो गया है। आप लाभ के लिए, प्रमोशन के लिए प्रयास कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं संतुष्टि की कमी देखी जा सकती है। जो भी आपको मिल रहा है उसमें भी कुछ ना कुछ कमी आपको देखने को मिल रही है। आपको लगता है कि आपने बहुत ज़्यादा मेहनत करी, उसके हिसाब से परिणाम आपको देखने को नहीं मिल पा रहा है। तो सबसे पहले आपके भीतर संतुष्टि की भावना होनी चाहिए। कहीं ना कहीं इसकी वजह से आप अपने आप को परेशान कर सकते हैं, रेस्टलेस हो सकते हैं, बेचैन हो सकते हैं, इससे आपको बचना चाहिए। दूसरी बात यह है कि आपने जितनी भी मेहनत करी है, शनि महाराज कभी भी ऐसा नहीं करेंगे कि आपको उसका परिणाम ना दें। इसके अलावा आने वाले समय भी आपको अब इसका परिणाम देखने को मिलेगा।
नई जॉब के लिए प्रयास करें तो शुरुआत में थोड़ी सी दिक्कतें देख सकते हैं, संघर्ष देख सकते हैं, पर इसका आपको बहुत ही अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। कुछ अच्छे ओपनिंग्स आपको मिल सकती है। हालांकि स्थान से बाहर कुछ मौके आप चूक सकते हैं या कुछ आप, आपको बेहतर अवसर नहीं मिलने की वजह से आप जहाँ पे वहीं पे प्रयास कर सकते हैं अपने आसपास के क्षेत्र में। इसके अलावा कुछ आपके नॉलेज अपडेट अपडेट में कुछ कमी देखी जा सकती है, उसके लिए भी आपको अपने आप को वेल अप टू डेट करना होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके ज्ञान के अभाव में भी आपके प्रदर्शन में कमी देखी जा सकती है, तो उसको आप दुरुस्त करें। आप अपनी नॉलेज के लिए दूसरों पर निर्भर रहना नहीं चाह रहे, पर दूसरों की अगर कुछ परामर्श आपको मिल रहा है, सलाह आपको मिल रही है, तो उसमें भी आप एक शंका की दृष्टि से देख सकते हैं। तो एक पूरी तरीके से विश्वास की कमी देखी जा सकती है। किसी एक्सपीरियंस इंसान की भी अगर कुछ आपको अनुभव मिल रहा है तो उनसे भी आप कुछ सीखना नहीं चाह रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अपने अनुभव को और उनके अनुभव में कुछ ना कुछ डिस्टेंस या डिफरेंसेस महसूस कर रहे हैं। दूसरी बात यह कि एक विश्वास की कमी भी आपके भीतर देखी जा सकती है। तो एक शंका के कारण आप किसी प्रकार के कोई विश्वास तो नहीं कर पा रहे, दूसरी बात कुछ निर्णय भी नहीं ले पा रहे हैं। जब ज्ञान के अभाव में आप कुछ निर्णय नहीं ले पाएंगे तो उसका प्रभाव आपके परफॉर्मेंस में, आपके परिणाम में ज़रूर देखने को मिलेगा। ये छोटी-छोटी बातें आपको ज़रूर ज़रूरत से ज़्यादा परेशान कर सकती है, तो ये अगर आप पहले से सावधान होकर चलेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। इसके अलावा अगर आप अपने ही कलीग के साथ किसी प्रकार के वाद विवाद में हैं या किसी प्रकार के झगड़े या तर्क वितर्क में, तो उससे आप बाहर निकलने का प्रयास करें। कहीं ना कहीं आप इसकी वजह से कुछ नुकसान उठा सकते हैं। तो आसपास के लोगों में जितना ज़्यादा आप इन्वॉल्वमेंट दिखाएंगे उतनी ज़्यादा आपके लिए परेशानी खड़ी हो सकती है। तो इसके बजाय आप अपने काम पे इन्वॉल्वमेंट दिखाएं, अपने काम में फोकस बनाएं। अधिकारी का सपोर्ट बाद में कुछ आपको उसमें गिरावट आपको ज़रूर देखने को मिल सकती है। कहीं ना कहीं उनके सपोर्ट में कमी के चलते आप कुछ असहाय महसूस कर सकते हैं। तो ये थोड़ी संघर्ष की स्थिति एक आपके लिए चैलेंजिंग रह सकती है मध्य दिसंबर के बाद, और लगभग एक महीने तक आपको ऐसे ही देखने को मिल सकता है, और जिसकी वजह से आत्मविश्वास की कमी देखी जा सकती है। तो जो कुछ डिसीजन आपको लेना है, निर्णय लेना है, जो कुछ भी तैयारी करनी है, आपको इंडिपेंडेंटली ही करनी है। तो ये बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी होगी। आप व्यवसाय के लिए कैसा रहेगा, यानी बिजनेस के लिए कैसा रहेगा दिसंबर का महीना। सप्तम भाव में बुध और सूर्य के साथ गोचर करें, स्थिति बेहतर है, लेकिन बुध यहाँ पे वक्री अवस्था में है। अब सप्तमेश मंगल नीच अवस्था में तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं। आप कहीं ना कहीं रिस्की प्रोजेक्ट से दूरी बना के चल रहे हैं और आप किसी प्रकार का साहस नहीं बटोर पा रहे हैं किसी प्रकार के प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट का। इसके अलावा यहाँ पे बुध जो है वक्री अवस्था में है, सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो कम्युनिकेशन गैप देखा जा सकता है। किसी प्रोजेक्ट के लिए, किसी मीटिंग के लिए, किसी परफॉर्मेंस के लिए या किसी डील में अगर आप कुछ भी इन्वॉल्वमेंट कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ के करें, हो सके तो आगे के लिए टाल दें। कम से कम आपको सोलह दिसंबर तक के लिए इसको टालना होगा, जब तक कि बुध जो है मार्गी ना हो जाए। इसके अलावा सूर्य यहाँ पे बैठ के आपको सपोर्ट करें, आपके आत्मविश्वास को बना रहे हैं, साथ ही कुछ स्टेटस में वृद्धि भी आपको दे रहे हैं। मध्य दिसंबर के बाद कुछ आपको सावधान रह के चलना होगा, खासकर रियल एस्टेट में बचना होगा किसी प्रकार की इन्वेस्टमेंट से, कोई काफी गिरावट देखी जा रही जा सकती है मध्य दिसंबर के बाद। उससे पहले का समय आपके लिए फेवरेबल रहेगा। इसके अलावा घरेलू उद्योग के लिए भी मध्य दिसंबर से पहले का समय आपके लिए बेहतर रहेगा। उसके बाद थोड़ी संघर्ष की स्थिति या कुछ गिरावट की स्थिति देखी जा सकती है। फाइनेंशियल सेक्टर में आपको एक स्टेबिलिटी तो देखने को मिल रही है, पर कुछ ऐसी परिस्थिति भी आपको देखने को मिल सकती है जो आपको दिख कुछ और रही है और वास्तव में कुछ और होगी। तो आ, कह सकते हैं कि जो ग्राउंड रियलिटी है वो कुछ डिफरेंट हो सकती है। इसके अलावा शेयर मार्केट में भी आपको मध्य दिसंबर के बाद ही कुछ बेहतर अवसर मिल सकते हैं। तो निवेश के लिए अगर तभी आप प्लानिंग करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसके अलावा अगर आप अन्य क्षेत्र में कुछ व्यापार की विस्तार कर रहे हैं या स्थान से बाहर कुछ अपॉर्चुनिटी की तलाश कर रहे हैं तो उसमें आपको निराशा देखने को मिल सकती है। फिलहाल इसमें कोई बात बनती नजर नहीं आ रही है, ना ही विदेश से कुछ बात बनती नजर आ रही है, ना ही आप कुछ इसमें इंटरेस्ट भी लेते नजर आ रहे हैं। शुरुआत में कुछ इस प्रकार की कंडीशंस या कुछ इस प्रकार के माहौल आपको देखने को मिल सकता है जिसमें आप अपने आप को असहज महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे अपने आप को फिट नहीं महसूस करेंगे और इसकी वजह से आप चाहेंगे कि आप इससे थोड़ा सा दूरी बना के चले, थोड़ा धैर्य धारण करें। थोड़ा समय ज़रूर लग सकता है लेकिन ये आपको विलंब ज़रूर देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल क्योंकि द्वादश भाव के स्वामी मंगल हैं और नीच अवस्था में हैं, तो फिलहाल अभी कहीं से भी कोई आपको उम्मीद की किरण नजर नहीं आ पाएगी। मेहनत आप बहुत ज़्यादा करें, एफर्ट बहुत ज़्यादा डाल रहे हैं, लेकिन कुछ आपको कह सकते हैं रिपीटिशन ऑफ एक्शन, यानी कि आप पुनरावृत्ति, आप आपको दोबारा प्रयास करना पड़ सकता है और ये बार बार करने की वजह से आपके दिलचस्पी भी खत्म हो सकती है। तो आप इससे थोड़ा सा धैर्य में लेके चले तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि मंगल सात दिसंबर को वक्री अवस्था में आ जाएंगे, तो ये थोड़ा आपके काम में परेशानी उत्पन्न कर सकता है और ये आपके कार्य क्षेत्र में को भी प्रभावित कर सकता है, क्योंकि मंगल की दृष्टि आपके दशम भाव में भी पड़ेगी। तो कुल मिला के आपको थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। बाद में अपनी जो भी कर रहे हैं, आप जो भी आप कॉन्वर्सेशन करें, किसी के साथ भी कम्युनिकेशन करें तो क्लैरिटी बनाकर चलें। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके प्रेम संबंध की, यानी लव रिलेशनशिप के लिए कैसा रहेगा, पंचम भाव में केतु गोचर कर रहे हैं और पंचमेश आपके सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं। आप अपने ही ख्याली पुलाव में बना रहे हैं और कहीं ना कहीं अपनी ही सोच से चल रहे हैं, जब तक जबकि पार्टनर की सोच कुछ आपसे विपरीत रह सकती है। एक सपोर्ट की, एक अलाइनमेंट की कमी देखी जा सकती है आप लोगों के बीच में, एक मत नहीं बन पा रहा आप लोगों के बीच में फ्यूचर को लेके, भविष्य को लेके। विवाह की चर्चा परिवार के साथ तो करना चाह रहे हैं, लेकिन किसी का सपोर्ट में आपको प्राप्त करने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है। आप स्वयं ही अपने में कंफ्यूज नजर आ रही हैं, जहाँ पे परिवार वाले आपके भीतर कॉन्फिडेंट नहीं देख रहे हैं, तो इस वजह से आपकी बातों में भी कॉन्फिडेंट नजर नहीं आएगा। दूसरी बात यह है कि आप अपने स्टैंड को लगातार बदल रहे हैं और अपनी बार बार को अपनी बात को बार बार चेंज कर रहे हैं, तो इसकी वजह से भी एक विश्वास की कमी देखी जा सकती है। केतु कहीं ना कहीं संबंध में विच्छेदन लाते हैं, उच्चाटन लाते हैं, डिटैचमेंट लाते हैं, जिसकी वजह से व्यक्ति अपने संबंध से दूर भागता है और व्यक्ति संबंध में शांति का अनुभव नहीं कर पाता। तो कहीं ना कहीं एक अहम की की वजह से भी देखा जा सकता है, क्योंकि अभी आपके पंचमेश जो है सूर्य के साथ गोचर करें। हालांकि मध्य दिसंबर के बाद कुछ कह सकते हैं कि राहत आपको ज़रूर देखने को मिल सकती है। पूर्णतः तो आपको मैं ये नहीं कह सकती कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपको अच्छी ही एक जुड़ाव देखने को मिलेगा, एक मजबूत जुड़ाव देखने को मिलेगा, पर कहीं ना कहीं कुछ कॉम्प्रोमाइज़ या समझौता आपको करना पड़ सकता है। विवाह की चर्चा परिवार में मैसेज चल रही है तो थोड़ा समय लग सकता है, कम्युनिकेशन गैप की वजह से बात बनते बनते भी रह सकती है, तो थोड़ा समय लग सकता है, इंतजार आप करें। अब विवाहित दंपत्ति के लिए कैसा रहेगा? सप्तमी जो है आपके नीचे अवस्था में तृतीय भाव में गोचर कर रही हैं।
और ये यहाँ पे बुध और सूर्य गोचर कर रहे हैं, तो सूर्य का सप्तम भाव में होना अच्छा नहीं माना जाता है। लगन में बृहस्पति गोचर कर लग्न अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं। आप लोगों के आपके लोगों के स्वभाव में कुछ आ, कह सकते हैं कि एक दूसरे के प्रति विरोधाभास देखा जा सकता है। व्यवहार में एक दूसरे के प्रति कोई कॉपरेशन या सहयोगता नहीं देखने को मिल पाएगी। इसके अलावा आप कुछ समझदारी दिखाना चाह रहे हैं, लेकिन फिर कुछ स्टेप लेके पीछे हट जाते हैं। वहीं जीवन साथी भी कहीं ना कहीं अपने नेगेटिव सोच की वजह से या कह सकते हैं कि नकारात्मक भावनाओं की वजह से भी स्थिति को या परिस्थिति को गलत तरीके से आकलन कर रहे हैं। आपको किसी बात के लिए उकसा रहे हैं या उनको किसी कोई व्यक्ति प्रभावित कर रहा है या कोई और उनको उकसाने का प्रयास कर रहा है, तो जिसकी वजह से आप लोगों के रिलेशनशिप भी काफ़ी हद तक प्रभावित हो रहे हैं। इसके अलावा परिवार का भी कुछ खास सपोर्ट देखने को नहीं मिल पा रहा है। एक ही मुद्दे पर बार बार वही चर्चा चल रही है जिसमें कोई आधार निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा है, तो कहीं ना कहीं बात वही अटकी हुई महसूस हो सकती है। संतान प्राप्ति के लिए फिलहाल का संघर्ष की स्थिति बनी हुई है, लंबे समय से बनी हुई है। केतु कहीं ना कहीं इसमें विघटन उत्पन्न कर रहे हैं, तो केतु का उपाय आपको जरूर करना है। साथ ही अगर आपके संतान है तो उनसे भी कुछ आपको डिटैचमेंट या दूरी अनुभव हो सकती है। उन, आ, उनके और आपके बीच में वैचारिक मतभेद भी देखा जा सकता है। उपाय क्या करें? देखिए, आपको केतु का उपाय जरूर करें जो आपके पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। ये आपके आपके निर्णय को भी प्रभावित करते हैं, आपकी सोच को प्रभावित करते हैं, आपके संतान के साथ रिलेशनशिप को प्रभावित करते हैं, आपके पर्सनल रिलेशनशिप को भी प्रभावित करते हैं। इसके लिए आप हो सके तो जो गली के कुत्ते हैं उनको भोजन खिला सकते हैं, गणेश जी का जाप कर सकते हैं। साथ ही आप केतु के बीज मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। राहु का भी आप इसमें इन्वॉल्वमेंट जरूर रखें, क्योंकि राहु केतु दोनों का प्रभाव एक भाव में देखा जा सकता है, क्योंकि दोनों एक दूसरे के एक वन सेवन एक्सिस यानी एक दूसरे के सप्तम भाव में रहते हैं। तो इसके अलावा अगर आप उपाय कर सकते हैं तो अपने सप्तमेश का उपाय करें, मंगल का उपाय जरूर करें। आपको प्रत्येक मंगलवार को गाय को मीठी रोटी खिलानी है या गुड़ के साथ आप रोटी खिला सकते हैं, मंगल का बेहतरीन उपाय है। आपको नित्य हनुमान चालीसा का पाठ करना है। इसके अलावा आप अपने लग्नेश का भी उपाय कर सकते हैं। हालांकि जो शुक्र है आपके दो दिसंबर को दिसंबर को आपके नवम भाव में प्रवेश कर जाएंगे, भाग्य स्थान में प्रवेश कर जाएंगे, तो इतनी बाधा आपको देखने को नहीं मिल पाएगी। तो कुल मिला के अगर हम बात करें तो मंगल का सप्तमेश का उपाय जरूर करें, राहु केतु का उपाय कर सकते हैं। और यदि आपकी कुंडली में बृहस्पति की दशा चल रही है और बृहस्पति की अंतर्दशा चल रही है, क्योंकि बृहस्पति अभी वक्री अवस्था में लगन में गोचर कर रहे हैं, तो आप बृहस्पति का भी उपाय कर सकते हैं। प्रत्येक बृहस्पतिवार को पीली वस्तु का दान कर सकते हैं या विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ आप कर सकते हैं। बहुत ही आसान उपाय है, आप इसे नित्य करें और इसका प्रभाव भी आपको निश्चित तौर से देखने को मिलेगा। तो दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। हरे कृष्णा।